Hello friends, welcome back to A A Shah's IAS Institute. Friends, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं नाउन के एक बहुत ही बेहतरीन रूल, बहुत बेहतरीन कॉन्सेप्ट को लेकर। फ्रेंड्स देखो, आप अब फर्स्ट सेंटेंस में देख सकते हो कि India is a great country. देखो फ्रेंड्स, एक्चुअली India कौन सा नाउन है, तो India को हम जहाँ समझते हैं कि किसी भी क्या the name of particular place, thing और person, so that is called proper noun friends. और प्रॉपर नाउन 100% क्या होता है फ्रेंड्स, ये singular होता है। बट यहाँ पर ये जो कॉन्सेप्ट मैं लेकर आया हूँ, आप देखो India is a great country. देखो friends, actually India proper noun है, बट यहाँ पर हमने India वर्ड को अप्लाई किया है as a collective. As a collective means friend देखो होल। देखो यहाँ पर India is a great country means we are talking here about whole Indians. हम यहाँ पर देखो ना पूरे इंडियंस की बात कर रहे हैं। तो जब होल की बात करोगे फ्रेंड्स, पूरे की बात करोगे, so that denotes a collective noun, and as we know that a collective noun is generally used in singular number. ये देखो singular होता है फ्रेंड्स, यही रीजन है कि यहाँ पर हमने जो वर्ब अप्लाई किया है that is singular. India is a great country. But देखो फ्रेंड्स, सेकंड सेंटेंस में आप देख सकते हो कि india have won the match. देखो अब have, this one is a plural verb. India यहां पर क्या as a plural noun apply हुआ है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। तो India have won the match by 20 run against Pakistan. देखो अब India 20 रन से मैच जीत चुकी है, तो फ्रेंड्स यहाँ India के साथ हैज नहीं, हम क्या देख रहे हैं हैव। यहाँ पर India singular और इधर India Plural. दोनों सेंटेंसेस में friend India that is a proper noun, but first sentence में पूरे कलेक्शन को डिनोट कर रहा है, collective noun को डिनोट कर रहा है। यही रीजन है फ्रेंड्स कि ये singular है। और सेकंड सेंटेंस में देखो आप क्या है, ये noun of multitude. Friends noun of multitude means होता है सम। सम मतलब हो गया थोड़ा, जिसको आप बोलते हो क्या डिवीजन। जब आप किसी भी नाउन को डिवाइड करते हो फ्रेंड्स, उसी को बोलते हो noun of multitude, and noun of multitude will take a plural verb. That's why we can see here have means a plural verb has been applied here. तो India have won the match, यहां पर हम पूरे India की बात नहीं कर रहे फ्रेंड्स, हम यहां पर India के फ्यू प्लेयर्स, कुछ प्लेयर्स की बात कर रहे हैं। तो यहां पर some प्लेयर्स, यानी India से कुछ प्लेयर्स को अलग कर दिया गया, उसको हमने डिवाइड कर दिया, उसी को आप बोलते हो फ्रेंड्स नाउन ऑफ multitude. जब नाउन ऑफ multitude होगा, वही प्रॉपर नाउन आपका क्या हो सकता है फ्रेंड्स, वो आपका क्या Plural हो सकता है। यही रीजन है कि यहाँ पर India के साथ हमने क्या वर्ब यूज किया, Plural, और यहाँ पर हम पूरे India की बात कर रहे हैं, India के सभी लोगों की बात कर रहे हैं। यहाँ पर यह कलेक्टिव को डिनोट कर रहा है, that's why it will take a singular verb. तो दो के दोनों सेंटेंसेस ग्रामेटिकली करेक्ट है फ्रेंड, दोनों करेक्ट है।
फर्स्ट सेंटेंस में ये एज अ कलेक्टिव अप्लाई हुआ है, सेकेंड सेंटेंस में फ्रेंड्स ये जो आप इंडिया वर्ड देख रहे हो एक्चुअली वो प्रॉपर नाउन है, बट यहाँ पर ये परफॉर्म कर रहा है किसको, नाउन ऑफ multitude को। तो noun of multitude plural verb लेता है friends, that's why both of the given sentences are grammatically correct. In the first sentence, India has been applied as a collective noun, that's why it is singular. In the first second, India has been applied as a noun of multitude, that's why it has applied, there has been applied a plural verb. Okay, so thanks for watching this video friends, and we will meet again in the next video with the new concept. Okay, thank you.